OnePlus Z ये नाम पिछले कुछ हफ्तों से काफ़ी चर्चे में रहा है, क्योंकि सभी को पता है कि वन प्लस के भी जो फ़ोन्स आते हैं वो काफ़ी मतलब फ्लैगशिप लेवल के आते हैं और उनकी जो प्राइसिंग रहती है वो भी फ्लैगशिप लेवल की रहती है। तो उनका जो फ्लैगशिप किलर का जो उनका टाइटल था वो अभी नहीं रहा। पहले ऐसे होता था कि जब भी उन्होंने स्टार्ट किया वन प्लस वन या वन प्लस टू के था, तभी उनके फ़ोन्स रियली फ्लैगशिप किलर थे और मतलब आपको पच्चीस हज़ार के प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छी डील उस टाइम मिलती थी, काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशंस वन प्लस प्रोवाइड करता था। जैसे जैसे उनके नंबर्स बढ़ते गए, वर्जन्स बढ़ते गए, नए नए डिवाइस आते गए थे, वैसे वैसे उनकी प्राइसिंग भी बढ़ गई। फिर one plus three, twenty five, twenty seven, thirty, thirty two, अभी तो फोर्टी फोर थाउजेंड हो गई है। ऐसे में वन प्लस ने एक नया कंसेप्ट लेके आई है OnePlus Z का, जो कि वो लॉन्च करेंगे। तकरीबन प्राइस लेवल है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, एग्जैक्ट प्राइस तो अभी तक पता नहीं है, लेकिन ये जो प्राइसिंग या फिर जो भी ट्रेलर है वो तीस जून को रिलीज़ हो जाएगा। और वैसे अमेजॉन के ऊपर भी मैंने इस पर्टिकुलर चीज़ की ऐड देखी थी, लेकिन एग्जैक्टली अभी तो नहीं दिख रहा है। तो क्या है ये OnePlus Z special इतना कि सभी लोग मतलब इतना वेट कर रहे हैं। और एज अ टेक रिव्यूअर मैं इस पर्टिकुलर ब्रांड को प्रमोट नहीं करता हूँ, मैं आपको पहले ही बोल देता हूँ। सिर्फ मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशंस और क्या मतलब अच्छी है और क्या हमको इस पर्टिकुलर डिवाइस में देखना चाहिए, वही चीज़ें आपको मैं बोलूँगा। मैं किसी भी चाइनीज़ ब्रांड को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। तो चलते हैं सबसे पहले स्पेसिफिकेशंस की तरफ। OnePlus Z बोलो या फिर OnePlus lite बोलो या फिर OnePlus Nord बोलो, एग्जैक्ट नेम हमको नहीं पता, लेकिन ये फ़ोन आएगा आपको 6.5 इंच सुपर Amoled डिस्प्ले के साथ, जो आपको जैसे पहले मिलता था वन प्लस के फ़ोन सिमिलर डिस्प्ले रहेगा। 4000 मिली एम्पियर की battery, 30 watt fast charging, in display fingerprint scanner, triple camera back में। ऐसे में उन्होंने जो कॉम्प्रोमाइज़ किया हुआ है वो प्रोसेसर के ऊपर किया है और स्नैपड्रैगन 736 का आपको इसमें प्रोसेसर मिल सकता है। और as a non technical person मुझे नहीं लगता है कि किसी को प्रोसेसर का स्पीड मैटर करता है। मतलब मैं एक्चुअली Samsung के फ़ोन यूज़ करता हूँ और मैंने कभी आज तक प्रोसेसर का स्पीड कंपेयर नहीं किया है वन प्लस के फ़ोन के साथ या फिर और कोई फ़ोन के साथ। हमारा काम क्या है, बस गेम्स चलने चाहिए, जो भी चीज़ें वो मतलब स्मूथली चलनी चाहिए, कुछ लैग या फिर ऐसा कुछ चीज़ें नहीं होनी चाहिए। यही हमारा मोटिव रहता है, यही हमारा पर्पज़ रहता है। फिर चाहे आप एट सिक्सटी फाइव लगा दो, एट फिफ्टी फाइव लगा दो या फिर एट फोर्टी फाइव लगा दो, उससे कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। हमको सिर्फ स्पीड चाहिए। अगर वो अगर वन प्लस डिलीवर कर दिए सेवन थ्री सिक्स मतलब सेवन थर्टी सिक्स स्नैपड्रैगन के साथ, तो मुझे लगता है कि ये काफ़ी एक अच्छा इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट हो सकता है। अगर आप कंपेयर करोगे वन प्लस सेवेंटी वर्सेस अगर OnePlus Z या फिर नॉर्ड जो भी आप बोलोगे, तो उसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ प्रोसेसर का डिफरेंस है। और I don't think I mean processor के लिए टेन थाउजेंड एक्स्ट्रा चार्ज करेगी कंपनी। और 90 हर्ट्ज़ का ऐसे रूमर्स है कि 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी उस 25,000 के फ़ोन में मिलने वाला है। और अगर ये चीज़ सही है तो definitely this will be the one of the flagship killer smartphone. और मतलब ये एक नया ट्रेंड स्टार्ट कर देंगे वन प्लस, जो हम लोग पहले बोलते थे फ्लैगशिप किलर के नाम के से। और शायद हो सकता है वो खुद के OnePlus 8 प्रो के ही बैंड बजा दे, कुछ भी पॉसिबल है। लेकिन आप सोचोगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आपको अगर मिल रहा है इतनी सारी चीज़ें like super AMOLED display, in display fingerprint scanner, again four thousand milliampere battery, thirty watt का सुपर फास्ट चार्जर और शायद से नाइन्टी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले, तो डेफिनेटली कोई भी इस फ़ोन को लेना प्रीफर करेगा, क्योंकि उस कैटेगरी में ट्वेंटी थाउजेंड से लेके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक के कैटेगरी में कोई भी ऐसा फ़ोन नहीं है ये इतनी सारी चीज़ें ऑफ़र करता है और उसकी कंपटीशन खुद से ही है। मतलब आप बोल सकते हो OnePlus 8 के साथ ही डायरेक्टली इसका कंपटीशन हो जाएगा। और मेरे हिसाब से तो ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट होगा अगर वो लोग सही प्राइस में अगर लॉन्च करते। और मुझे तो ऐसा लगता है कि सिर्फ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के प्राइस रेंज में ही उसको लॉन्च करना चाहिए, ना कि उसके ज़्यादा। जो रैम के वर्जन है वो डिफरेंट हो सकते हैं, स्टोरेज के वर्जन्स डिफरेंट हो सकते हैं, मे बी उनका बेस वर्जन आएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड, फिर और हाईएस्ट वर्जन आएगा थर्टी थाउजेंड, ऐसा कुछ हो सकता है। लेकिन अगर इतनी सारी चीज़ें वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के प्राइस रेंज में अगर लेके आते हैं तो इंडियन मार्केट में फिर से वही वो लोग कैप्चर करेंगे सब्सक्राइबर या कंज्यूमर का बेस जो उन्होंने वन प्लस थ्री के टाइम कैप्चर किया हुआ था। क्योंकि उस टाइम क्या रहता था, मतलब उन्होंने वन प्लस थ्री के टाइम सबसे कम प्राइस में सबसे ज़्यादा स्पेक्स ऑफ़र किए हुए थे, जो कि कोई भी कंपनी उस टाइम ऑफ़र नहीं कर रही थी। और ऊपर से वन प्लस के अपडेट्स मतलब रेगुलर आते रहते हैं, उनका कस्टमर सपोर्ट का जो सर्विस है वो भी एक काफ़ी अच्छा है। तो ये कुछ उनके पॉजिटिव साइड्स है। निगेटिव साइड्स सभी को पता है कि it's a Chinese brand and if someone wants to boycott China then उसके सेल के ऊपर इम्पैक्ट गिर सकता है। लेकिन that's the another thing, I am not going in deep into that particular thing, I am just focusing on the tech part of this OnePlus Z. And मुझे लगता है कि ये डेफिनेटली एक अच्छा प्रोडक्ट होगा। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर डाल देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then thank you very much and see you soon.